हेलो फ्रेंड्स, my YouTube में आप सभी का स्वागत है। स्टार्ट करते हैं क्लास दस का गणित प्रश्नावली ग्यारह दशमलव एक का प्रश्न संख्या चार। यहाँ पे बोला है आधार आठ सेंटीमीटर, ठीक है दोस्तों, तथा ऊंचाई चार सेंटीमीटर के एक समद्विबाहु त्रिभुज की रचना कीजिए और फिर एक अन्य त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएँ इस समद्विबाहु त्रिभुज की संगत भुजाओं की एक सही एक बटा में दो गुनी हो। यानी बहुत ही आसान क्वेश्चन है दोस्तों, चलिए इसको हल करते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, तो हल में जो है कि हम लोग क्या करेंगे, एक इंची और जो है कि चाप की सहायता से जो है कि आठ सेंटीमीटर का आधार एक लाइन यानी एक रेखाखंड पारेंगे। ठीक है दोस्तों, कुछ जो है कि इस प्रकार आप जो है कि पेंसिल से बनाइएगा, हम जो है कि थोड़ा पेन से बना रहे हैं, थोड़ा डार्क दिखे इसलिए। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया आठ सेंटीमीटर का ये लाइन हो गया। ठीक है दोस्तों, यानी रेखाखंड हो गया। इसका नाम रख देते हैं बी, इसका नाम रख देते हैं सी, यानी बी सी। ठीक है दोस्तों, उसके बाद फिर क्या करेंगे कि जो है कि आधा से अधिक त्रिज्या लेकर के, यानी सी पॉइंट से लेकर के आधा से अधिक एक त्रिज्या लेकर के, ठीक है दोस्तों, कुछ ऐसे हम लोग जो है कि कट मारेंगे कुछ इस प्रकार से, और सेम वही त्रिज्या लेकर के दोस्तों बिना हिलाए डुलाए यहाँ से बी पॉइंट से रख करके एक कट मारेंगे। ठीक है दोस्तों, सेम वही त्रिज्या लेकर के वही काम सेम नीचे भी करेंगे। ठीक है, इस प्रकार से फिर बी पॉइंट से रख करके फिर जो है कि नीचे काटेंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। फिर क्या करते हैं कि दोस्तों इस लाइन को जो है कि हम लोग ऐसे जो है कि मिला देते हैं। ठीक है, ऊपर वाला कट मार्क से नीचे वाले कट मार्क को जो है कि मिला देते हैं। फिर जो सवाल में बोला है दोस्तों कि जो है कि चार सेंटीमीटर जो है कि ऊंचाई जो है कि चार सेंटीमीटर बोला है, तो दोस्तों हम जो है कि यहाँ से यानी ये जो कट बिंदु है यहाँ से मिडिल पॉइंट से हम जो है कि चार सेंटीमीटर का एक ऊंचाई यानी चार सेंटीमीटर त्रिज्या लेकर के इसको ऊंचाई को नापेंगे। ठीक है दोस्तों, तो ऊंचाई यहाँ से हमने ले लिया चार सेंटीमीटर। ठीक है दोस्तों, कुछ यहाँ से आ गया। ठीक है, तो इसका भी नामकरण कर देते हैं, यानी ये कितना है, चार सेंटीमीटर है दोस्तों, और यहाँ से कट मारते हैं। ठीक है दोस्तों, अब वहीं से जो है कि एक कट बिंदु से जो है कि हम सी पॉइंट को मिला देते हैं। ठीक है दोस्तों, कुछ इस प्रकार, और फिर जो है कि बी पॉइंट से जो है कि इस कट मार्क को जो है कि मिला देते हैं।
इस प्रकार से। तो एक त्रिभुज की रचना हो गई दोस्तों। इस कट, ये जो है कि यहाँ पे जो है कि दो रेखाएँ एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहा है, इसका नामकरण भी कुछ रख देते हैं, इसका नाम रख देते हैं ए। ठीक है दोस्तों, तो ये त्रिभुज का निर्माण हो गया ए बी सी। ठीक है दोस्तों, उसके बाद क्या करते हैं कि एक न्यून कोण बनाते हैं नीचे की तरफ, क्योंकि सवाल में दिया हुआ है एक सही एक बटा में दो का मतलब हुआ जो है कि तीन बटा में दो। ठीक है दोस्तों, तो ऊपर में तीन है दोस्तों, ये ध्यान दीजिएगा। तो हम जो है कि कुछ यहाँ से एक न्यून कोण बनाएँगे, यानी एक लाइन खींचेंगे, उसका नाम डालेंगे B one B two B three, same पहले के जैसा ही सवाल है दोस्तों। तो यहाँ से थोड़ा सा झुकाव की तरफ लेंगे। ठीक है दोस्तों, कुछ इस टाइप का हमने यहाँ से इसे ले लिया लाइन। ठीक है, अब जो है कि त्रिज्या लेकर के, ठीक है दोस्तों, कोई भी त्रिज्या बराबर का त्रिज्या लेकर के जो है कि हम तीन पॉइंट तक कट मारेंगे। ठीक है, कुछ इस तरह। ठीक है दोस्तों, ये पहला कट हो गया, फिर सेम इसी पे रख करके ये दूसरा हो गया, फिर इसी पे रख करके ये तीसरा हो गया। ठीक है दोस्तों, इसका कुछ नामकरण डाल देते हैं, इसका नाम हो जाएगा बी वन, इसका नाम हो जाएगा बी टू, इसका नाम हो जाएगा बी थ्री। ठीक है दोस्तों, उसी प्रकार जो है कि पहले के जैसा ही सवाल है दोस्तों। अब देखिए क्या करते हैं कि नीचे में दो है, तो नीचे में दो है तो हम सी को बी टू से मिलाते हैं। अगर नीचे में तीन रहता तो जो है कि सी को हम तीन से मिलाते हैं, बी थ्री से। लेकिन यहाँ पे दो है सवाल में, एक सही एक बटा में दो का मतलब हुआ तीन बटा में दो, तो नीचे में दो है तो हम जो है कि बी टू को जो है कि बी टू पॉइंट को जो है कि सी से मिला देंगे। ठीक है दोस्तों, कुछ इस तरह हो गया। अब उसके बाद क्या करते हैं दोस्तों कि जो है कि हम अपने मर्जी से, मर्जी के हिसाब से जो जो दोस्तों यहाँ से कुछ ऐसे एक चाप खींचते हैं बी पॉइंट पे रख करके। ठीक है, हमने एक चाप ऐसे खींच दिया, सेम वही चाप जो है कि इसी त्रिज्या का लेकर के बी थ्री पॉइंट पर भी रख करके कुछ ऐसे हम लोग खींचेंगे। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा त्रिज्या बड़ा खींच देना चाहिए, चाप बड़ा खींच देना चाहिए ताकि आगे दिक्कत ना हो। अब उसके बाद जो है कि हम इसकी दूरी को नाप लेते हैं दोस्तों, इसकी दूरी को नाप लेते हैं, यहाँ तक ये दूरी है तो इसको नाप लिए दोस्तों। और फिर जो है कि यहाँ पे हम क्या करेंगे कि इस वाले कट मार्क पे रख करके, ठीक है दोस्तों, बी टू पे नहीं रखना है, इस वाले कट मार्क पे रख करके कुछ ऐसे कट मारेंगे। ठीक है दोस्तों, और फिर उसके बाद क्या करते हैं कि जो है कि बी थ्री पे, यानी बी थ्री यानी ये जो कट मार्क है बी थ्री पे रखते हुए कुछ ऐसे हम लोग एक लाइन पार देते हैं दोस्तों। ये टारगेट है हमारा कि दो समानांतर रेखाएँ हो जाएं। ठीक है दोस्तों, तो कुछ इस तरह का हमने लाइन पार दिया। ठीक है दोस्तों, इसका नामकरण भी कुछ रख देते हैं, थोड़ा सा सी पॉइंट को एक थोड़ा सा लंबी लाइन बना देते हैं, यानी इसको थोड़ा सा हम लोग बढ़ा देते हैं। ठीक है दोस्तों, तो बढ़ा दिया और इसका नाम हम लोग रख देते हैं ए बी सी हो गया तो इसका नाम डी रख देते हैं, थोड़ा आसानी रहे। ठीक है दोस्तों, कुछ भी नाम रख सकते हैं।
सेम अब देखिए नीचे का काम तो हो गया दोस्तों, सेम वही काम ऊपर करना है दोस्तों, यानी यहाँ से जो है कि एक चाप काटेंगे। ठीक है दोस्तों, कुछ इस तरह से हम लोग चाप काट दिया। अब उसके बाद यही त्रिज्या लेकर के सेम जो है कि हम यहाँ से एक चाप काटेंगे। ठीक है दोस्तों, अब उसके बाद क्या करते हैं कि हम इसकी दूरी को नाप लेते हैं कि आखिर इसकी दूरी कितनी है। तो इसकी दूरी इतनी है दोस्तों, और फिर इस पॉइंट पे रख करके हम कुछ इस प्रकार से कट मारते हैं। ठीक है दोस्तों, अब फिर इस कट बिंदु से डी को मिलाते हुए एक लाइन खींचते हैं। ठीक है, एक रेखाखंड खींचते हैं। तो कुछ इस प्रकार से खींचेंगे दोस्तों, आप बिल्कुल देख सकते हैं, बहुत ही आसान सवाल है। तो हमने जो है कि यहाँ से एक लाइन खींच दिया। ठीक है, और जो है कि इस पॉइंट को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, यानी इस वाले जो है कि बी ए लाइन को जो है कि थोड़ा सा लंबा कर देते हैं दोस्तों, आवश्यकता अनुसार आप कर सकते हैं। अब उसके बाद इसका नाम जो है कि ई रख देते हैं, जहाँ पे कटा हुआ है इसका नाम जो है कि ई रख देते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से जो है कि हमारा रचना बन करके तैयार हो गया है। ठीक है दोस्तों, पहले क्या किया कि बीसी जो है कि आठ सेंटीमीटर लिया आधार। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आधा से अधिक जो है कि एक चाप की सहायता से यहाँ पे कट मारा। ठीक है दोस्तों, ऊपर में वही कट नीचे भी मारा, सेम वही त्रिज्या लेकर के यहाँ से कट मारा। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार और वही कट नीचे से भी मारा। ठीक है दोस्तों, फिर ऊपर वाले पॉइंट को नीचे वाले कट मार्क वाले पॉइंट से मिला दिया। ठीक है, फिर क्या किया कि ये वाला जो लाइन है इसको हम चार सेंटीमीटर नापे यहाँ से। ठीक है दोस्तों, जबकि ऊंचाई बोला है चार सेंटीमीटर नापने के लिए। फिर उसके बाद क्या किए कि जो है कि नीचे जो है कि न्यून कोण खींचे, क्योंकि सवाल में दिया हुआ एक सही एक बटा में दो, तो इसका मतलब होता है तीन बटा में दो। ठीक है दोस्तों, इसका गुणा इसके साथ करके इसको जोड़ देते हैं, यानी दो का गुणा एक में करेंगे तो दो होगा, दो में फिर एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा तीन, यानी तीन ऊपर हो जाएगा दो नीचे, तो ऊपर में तीन जितना अंक रहता है उतना हम न्यून कोण के ऊपर दर्शाते हैं दोस्तों, ये ध्यान देना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे फिलहाल तीन है तो हम एक न्यून कोण खींचेंगे। ठीक है, कुछ इस प्रकार से अगर डायरेक्शन में खींचते हैं तो वो नब्बे डिग्री का हो जाएगा। तो या ये तीन है तो यहाँ से बी पॉइंट से लेना है तो B one B two B three हम ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से हमने रचना का जो है कि निर्माण कर दिया। समझने वाली बात यह है कि जो है कि हम ये नीचे में दो है तो हम क्या किए कि बी टू से सी पॉइंट को मिला दिए। अगर नीचे में जो अंक जितना अंक रहता उतना अंक से हम जो है कि इस पॉइंट को मिलाते हैं, लेकिन फिलहाल में दो है तो दो से यानी बी टू से किसको मिलाएंगे, दो से मिला दिए। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे जो है कि अपने आवश्यकता अनुसार जो है कि अपने मन से कोई त्रिज्या लेकर एक चाप खींचे। ठीक है दोस्तों, सेम वही काम बी थ्री पर रख करके भी एक चाप खींचे। उसके बाद इसकी दूरी को नाप लिए। ठीक है दोस्तों, इसकी दूरी को नाप लेते हैं। इसकी दूरी को नाप करके जो है कि जो इस चाप खींचे हैं यहाँ से कट मारते हैं। फिर क्या करते हैं कि इस कट इस वाले पॉइंट को हम क्या करते हैं डी पॉइंट से मिला देते हैं, इसका नाम नया रख देते हैं। ठीक है, कुछ ठीक है दोस्तों, उस इस लाइन को थोड़ा बढ़ा दिया। फिर उसके बाद सेम वही काम करेंगे, यहाँ से रख करके एक जो है कि त्रिज्या, कोई भी त्रिज्या लेकर के एक चाप खींचते हैं। सेम वही काम डी पॉइंट से भी रख करके वही वही त्रिज्या लेकर के एक चाप खींचे। फिर उसके बाद इसकी दूरी को नाप लिए। ठीक है दोस्तों, यहाँ से लेकर यहाँ से इसकी दूरी है। फिर यहाँ से रख करके यही चाप ऐसे कट मारे। फिर डी पॉइंट से इस चाप को काटते हुए एक रेखाखंड खींच दिए, यहाँ इसका नाम रख दिए ई। इस तरह से जो है कि रचना हमारा बनकर तैयार हो गया। ठीक है दोस्तों, चलिए रचना के चरण को लिखते हैं। वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों और बहुत ही आसान है, बस इसके बारे में लिख देना है दोस्तों। तो दोस्तों रचना के चरण में रचना नंबर एक लिखा है हमने, जो है कि बीसी को, यानी बीसी बराबर आठ सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचा। ठीक है दोस्तों, आप देख रहे हैं बीसी आपके सामने है, इसकी लंबाई जो है कि आठ सेंटीमीटर खींचा। ये हो गया रचना के चरण नंबर एक। रचना के चरण नंबर दो है बीसी को समद्विभाजित किया। ठीक है दोस्तों, बहुत ही आराम से समझिए, बीसी को समद्विभाजित किया यानी यहाँ से जो आधा से अधिक त्रिज्या लेकर एक चाप खींचे, यानी यहाँ से कट मारे, यहाँ से कट मारे, फिर एक बीच में लाइन पार दिए, तो आधा इधर वाला भाग हो गया, आधा इधर वाला भाग हो गया। ठीक है दोस्तों, उसके बाद रचना के चरण नंबर तीन क्या बोल रहा है कि ऊंचाई चार सेंटीमीटर लेकर एक त्रिभुज एबीसी बनाया। ठीक है दोस्तों, इस, इसकी जो ऊंचाई हमने ली है कितना ली है, चार सेंटीमीटर ली है। यहाँ पे आपको क्लियर लिख दिए हैं। ठीक है, और किसका निर्माण कर दिया, ए बी सी का निर्माण हो गया। ठीक है दोस्तों, उसके बाद फिर है रचना के चरण नंबर जो है कि पाँच, बी से बी एक्स एक रेखाखंड खींचा जहां कोण सी बी एक्स एक न्यून कोण है, सी बी एक्स एक न्यून कोण है दोस्तों। बहुत ही आसान है, देखिए सी हो गया, बी हो गया, एक्स हो गया, यानी ये जो लाइन खींचे हैं ये न्यून कोण की, ये न्यून कोण का लाइन है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, नब्बे डिग्री का कोण कुछ ऐसे होता है, नब्बे डिग्री के अंदर ही जो है कि न्यून कोण होता है। तो इस तरह से सी बी एक्स कोण का ये निर्माण कर दिया। ठीक है, उसके बाद फिर है जो है कि रचना के चरण नंबर पाँच, बी को केंद्र मानकर तीन बराबर चाप B B one B two B three, ठीक है दोस्तों, खींचा, यानी बी को केंद्र मानकर, यानी सेम त्रिज्या लेकर के एक पॉइंट यहाँ खींचा, एक पॉइंट यहाँ खींचा, एक पॉइंट यानी, यानी इसको दर्शा दिया B one B two B three. ठीक है दोस्तों, रचना के चरण नंबर छः, बी टू से सी को मिलाया। बिल्कुल दोस्तों, ये जो बी टू लाइन है इसको हम किससे मिलाए हैं, सी से मिलाए हैं। यहाँ तक कोई भी गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए दोस्तों। उसके बाद जो है कि अब बी टू सी समानांतर किसके, बी टू डी के। बहुत ही आसान है दोस्तों, बी टू सी समानांतर किसके है दोस्तों, बी जो है कि यहाँ पे हो जाएगा बी थ्री डी, यहाँ पे बी थ्री डी हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि ये समानांतर है तो बी थ्री डी हो जाएगा, क्योंकि सी बी टू और डी बी थ्री ये, ये दोनों रेखाएँ एक दूसरे के क्या है दोस्तों, समानांतर हैं। ठीक है, अगला पॉइंट समझते हैं जो है कि अब फिर बी सी से सी पर मिलती हैं, बिल्कुल दोस्तों। अब उसके बाद डी से ए सी समानांतर डी ई खींचा, बिल्कुल दोस्तों आप देख रहे हैं ये जो लाइन है ये समानांतर है। ठीक है, अब उसके बाद जो है कि ए बी से ई पर मिलती हैं, बिल्कुल दोस्तों ये किस पे मिलती हैं, ए बी भी जो है कि ई पर मिलती है और डी भी जो है कि ई पर ही मिलती हैं। उसके बाद तो क्या हो गया दोस्तों, औचित्य में हम कह सकते हैं कि डी ई समानांतर ए सी, डी ई समानांतर ए सी, बिल्कुल दोस्तों डी ई समानांतर ए सी है। जो डी ई लाइन है वो ए सी लाइन के क्या है, बराबर है दोस्तों, ये यानी एक दूसरे के समानांतर है, कितना हो दूर ले जाएं कभी आपस में मिले उलेगा नहीं। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से ये क्या हुआ, त्रिभुज ए बी सी सम, संपूरक है त्रिभुज यानी जो है कि त्रिभुज ई बी डी के। ठीक है दोस्तों, तो इसको हम कह सकते हैं कि ई बी, ई बी आप देख रहे हैं ई बी हो गया, उसके बाद बटा में ए बी यानी ए बी हो गया, इसी लाइन का बात कर रहा है। ठीक है दोस्तों, जो बड़ा है उसको ऊपर लिखते हैं, जो छोटा है उसको नीचे। उसके बाद बी डी बटा में बी सी, बी डी बटा में बी सी यानी बी डी हो गया दोस्तों, जो है कि बी डी हो गया और उसके बटा में क्या हो गया बी सी, यानी इस लाइन का बात कर रहे हैं। जो लाइन बड़ा है उसको ऊपर लिखते हैं, जो इसी में जो टुकड़ा है उसको नीचे। उसी क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि दोस्तों ऊपर में जो अंक है वो बड़ा है, नीचे में जो अंक है वो छोटा है, यानी इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, यानी एक सही एक बटा दो को हम तीन बटा दो भी लिख सकते हैं। इस तरह से हमारा जो आंसर है वो आ गया दोस्तों। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को अच्छे समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले प्रश्न के साथ।